लूइ आप लोगो सब्सक्राइब निया स्मार्टफोन लॉच कर दिया और वह यहाँ पर इंट्फिनिक्स का नोट 5 जी हाँ यहाँ पर यह जो smartphone यह आप लोग को Google के Android One के साथ में मिलता है बहुत ही huge battery है, बहुत ही premium design है beautiful सी display और बहुत सारे features आपको देखने को मिलते है camera भी काफी कमाल का है यह video में मैं आप लोग को इसके बार में सारी जान के रहे हैं वैसे तो बताने बाला हो दो अलग लग variant में आपको देखने को मिलता है एक 332 है जिसकी pricing 9999 यानि की 10,000 रुपे की है और दूसरा आपको 464 है जिसकी pricing 11999 यानि की 12,000 रुपे की है यहाँ पर ये video आप देखते रहे हैं और फड़ा फड़ से यहाँ पर इसकी unboxing जो वो शुरू करते है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में ये bell icon भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे latest videos की notification जल्दी से मिल जाए तो box अब देखेंगे आपको कुछ इस तरह के कम मिलता है सामने लिका है Infinix बीच में देखेंगे Note 5 और नीचे देखेंगे ये आपको आपका phone मिलता है जो बहुती premium design में आपको देखने को मिलेगा काफी अच्छे तो आपको video experience, gaming experience इस phone में जो बहुती अच्छा होने वाला है आपको यहापे single 12 megapixel का rear facing camera मिलता है 1.25 आपको यहापे micron pixels मिलते है साथ में आपको यहापे Google lens का support मिलता है जो बहुती बड़ी बात है budget phone में एक Google lens का आपको यहापे support मिलता है प्लस आपको dual LED flash मिलते है portrait mode में मिलता है तो बहुती कमाल का आपको यह camera जो देखने को मिलता है 16 megapixel के आपको यहापे जो वह selfie मिलते है जिसमें भी आपको LED flash मिलता है इसमें भी आपको booking mode मिलता है low lightning के लिए आपको बहुती अच्छा काम करेगा प्लस आपको 8W का fast charger भी box में provide किया गया है जिसके जरीए आप अपने phone को fast charge कर सकते है budget में कोई fast charger रही देता है यह company ने बहुत अच्छा काम करेए आपको यहापे Helio का P23 वाला Octagore का processor मिलता है 2 GHz पे clocked है अभी आप confused है कि यार यह processor कैसा होगा तो इसने snapdragon के 625 को भी outperform कर दिया है N22 score इसका काफी अच्छा आया है और साथ में आपको यहापे dual 4G volti का support मिलता है प्लस यहापे आप लोगे एक और चीज़ बता रहता हूँ कि मैंने Asphalt 9 और PUBG जैसे latest title वाले games यहापे इसमें high graphics में के लिए मुझे यहापे बिल्कुल भी lag और stutter नहीं आया था उसका proof मैं आपको आने वाले वीडियो में बता दूगा यहापे आप लोग उसके ने देखिए के X-charge जैने की fast charge का support जैसे की मैंने बताया था made in India और जाटा ड़े विसनी करते हैं आपट से box को open करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमने box को open कर दिया है और ऑविसली यहाँ पर देखिए कि यह greeting है क्योंकि आपको Google का Android 1 मिलता है तो Google यह आपको greet करेगा और यहाँ पर देखिए करेंगे हमारा phone इस तरीके से हम बहर निकाल देते यहाँ पर और यह देखिए यहाँ पर आप लोग को सारी highlighting features जी वह mentioned की गई यह Android 1 लिका है तो फोन बहुत ही सही है काफी lightweight है बहुत ही slim है और बहुत ही premium आपको यहाँ पर design मिल रही तो उसको फिलाल किलम यहाँ पर आपको इस तरीके से निकाल लेते हैं और पीछे भी यहाँ पर आपको इस तरीके से मिलता है और यह देखेंगे बहुत ही बहुत ही beautiful आपको यहाँ पर premium design मिल रही है considering the price आप यहाँ पर पे कर रहे हैं आपको फिनिशिंग मिलती है यहाँ पर glass की मिलती है पीछे से तुरह सा पीछी बात है कि यहाँ पर यहाँ पर इसके नदर आपको दो SIM card प्लस आपको यहाँ पर micro HD card का support मिलता है तो dedicated micro HD card का slot मिलता है दो SIM card के साथ में तो बहुत ही सही बात है ऊपर यहाँ पर कुष्टी मिलता है और पीछे देखें को तो यहाँ पर आपको single camera की placement डिकरी है dual LED flash है fingerprint scanner मिलता है इंफिनिक्स की branding डिकरी है और यहाँ पर सामने देखें को सामने की तरफ आपको camera यह पी sensor LED notification वगरा जो देखने को मिलता है तो यहाँ पर फटा फट से phone को आप बूट कर देते हैं तो यहाँ पर देखेंगे हमने phone को जो बूट कर दिया है और बहुत ही कमाल का आपको यहाँ पर डिस में मिलता है और आप देखेंगे टीपिकल आपको Google Android वाला जो वह होम स्किन मिल रहा है और यहाँ पर सबसे पहले हम जाते है phone की फीचेस मिलेंगे और स्टॉक एक्स्पीरियंस तो बहुत ही स्मूथ चलेगा और 32GB की स्टोरिज में से यहाँ पर मैंने वैसे दो बड़े-बड़े गेम्स इंस्टॉल किये थे तो आप देखेंगे इतना स्टोरिज आपको यहाँ पर फ्री मिलता है और भी बहुत सारे बात करें तो ज्यादा कुछ बोलने जैसे आपको ही नहीं आप देखेंगे बिल्कुल भी आपको कोई भी ब्लोट वेर जो देखने को नहीं मिलते हैं काफी स्टॉक एक्स्पीरियंस है जिसकी दौरा आपको फोन बहुत ही स्मूथ चलेगा यही काफ खास कर काफे सर लोग जो वो प्रिफर करते हैं जो इन्फिनिक्स ने सुना है और आपको इस तरीकी के जो वो इंटरफिस दिया है और मैं आप एक और चीज़ पतर है तो एंट्यू टू स्कूर की बात करें तो यहाँ पर एंट्यू टू स्कूर बहुत ही कमाल का है 84,900 का जो वो एंट्यू करेगा तो मैं आपकी confusion यहाँ पर दूर करेता हूँ यहाँ पर मैंने दो बड़े-बड़े गेम्स इंस्टॉल किये थे Asphalt 9 और PUBG यहाँ पर पहले शुरुवात करते है Asphalt 9 से मैंने आपे high quality पर यह गेम खिला हूँ तो आप देखेंगे gameplay बहुत ही smooth है और अच्छी बात है कि फोन में आपको कोई hitting issue नहीं होती है वह काफी less यह phone जो हीट होता है और मुझे यहाँ पर experience game के अंदर काफी अच्छा है latest title है तो आप देखेंगे high graphics में आप इसको जो खेल सकते है अपने इस phone में जो Helio की P23 ने आपे proof क्या है बहुत सारे लोगों को गलत फिर्म ही होती है कि यह परवाले processor अच्छे perform नहीं करते है उसके बाद PUBG के बाद कर तो आप देखेंगे PUBG भी मैंने high graphic में खेला हूँ realistic mode के अंदर और PUBG का भी experience मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा है यहाँ पर शुरुआत में render करने के बाद थोड़ा सा stutter हुआ था क्योंकि वह graphic जब भ अच्छे पिचर मिलेंगे लेंगे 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 लेकिन जो आप देखेंगे नीचे आपको यहाँ पर आइकन मिलता है इसको मैं प्रेस करता हूँ इस तरीके से तो यह Google Lens को open करता है और मुझे नहीं लगता है कि बजट फोन में आपको कोई company Google Lens का support जो प्रोवाइट करती है जो उस नहीं दिया है आप देखेंगे क्लियर पिच्चर आए है नाइट में भी काफी अच्छे सेंपल आपको देखने को मिलते है और portrait mode भी आप देखेंगे बहुत ही अच्छा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है 13-32 वाले की वह एकदम से killer है क्योंकि आपको जो features मिलते है जो battery मिलते है जो design मिलता है Google Android One मिल रहा है प्रोसेसर भी काफी अच्छा है जो मैं आपको यहाँ पर प्रूफ करके बता दिया हूँ आपको camera भी काफी अच्छा मिलता है display भी बहुत ही सही है तो मुझे नहीं लगता है कि एक phone में आपको इतनी सारी चीज़ें मिलती है आपको उससे जादा एक phone से expectation रखनी चाहिए और finally बात करते हैं यहाँ पर giveaway की तो आप लोगो यहाँ पर मुझे इस phone के कोई भी एक अच्छा feature जो बताना जो आपको पसंद आया especially और in Phoenix का आपको यहाँ पे जो वो नीचे नाम डालना पड़ेगा Infinite Note 5 और फिर आप मुझे इसके बारे में बता सकते जो Infinix Note 5 नाम नहीं दालेगा, तो मैं उसको winner नहीं सेलेक करूँगा, Infinix Note 5 आपको comment में केसी भी तरीके सा लिखना है, और उसके बाद आपको उसके feature के बारे में बताना है, कोभी एक, दो, जितना भी आपको ठीक लगे, तो अगर आपको वीडियो पसना है तो ज़रू से इस in a day and always keep smiling